एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आए हो बहुत अच्छे होंगे। मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। मैं हूं मोना। तो जैसा कि आपको दिख रहा होगा, मैं अपने घर आ चुकी हूँ और अपने घर में कल नहीं परसों दो दिन हो गए मुझे अपने घर आए हुए। तो दो दिन से मैंने कोई वीडियो नहीं बनाया था, मन नहीं हो रहा था कुछ भी वीडियो शूट करने का चाहे बनाने का, इसलिए दो दिन से मेरा कोई भी वीडियो नहीं आया है। और मैंने मोबाइल हाथ पे पकड़ा हुआ है, इसलिए बहुत ज़्यादा हिल रहा है। और आज अभी बज रहे सुबह के सात और मैं बना रही हूँ ब्रेकफास्ट लंच जो भी है वो बना रही हूँ हस्बैंड के लिए। तो और एक साइड बना रही हूँ मैं चाय। तो सब्जी मेरी बन चुकी है, सब्जी मैंने आलू की सब्जी बनाई है और अब पराठा बनाऊंगी, बस मेरा काम हो जाएगा। और सुबह सुबह बहुत हड़बड़ी बहुत जल्दी होती है, तो मुझे लगा क्योंकि आज मैंने दो दिन से एक भी वीडियो नहीं डाला है तो मुझे खुद भी फील होता है, एक बोझ सा होता है कि आज मैंने कोई वीडियो नहीं डाला, आज मैंने कोई वीडियो नहीं डाला। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं अपना मॉर्निंग रूटीन शेयर करूँ आप लोगों के साथ। तो यस, अभी सुबह सब्जी बन चुकी है, चाय बनी है, मैं चाय पीऊँगी, उसके बाद पराठा बनाऊँगी। मेरे हस्बैंड ऑफिस चले जाएंगे, उसके बाद मैं शुरू करूँगी दिखाना आप लोग को कि मैं उसके बाद क्या-क्या करती हूँ। फ़िलहाल अभी आरुष सो रहा है, तो चलिए मैं चाय पी लेती हूँ।
तो ये सुबह मेरे हस्बैंड ऑफिस जा चुके हैं और आरुष भी इधर उठ गया, आज थोड़ा जल्दी उठ गया था। तो इसका, इसके नेल्स बहुत बड़े हो रहे थे और ये क्या कहते हैं, अभी सर्दी होती है ना तो वो कहीं कहीं खुजला भी लेता है, तो इस वजह से ना रेड ना निशान पड़ जाता है। इस वजह से मुझे लगा मैं दो दिन तीन दिन से सोच रही हूँ कि इसके नेल्स काटने, बट ये नहीं काटने देता है और सोए में भी नहीं काट सकती। पहले तो मैं सोए में काट देती थी, लेकिन अब न उठ जाता है। तो देखिए यहाँ भी कैसे तंग कर रहा है, मतलब नहीं कटवाना चाहता है। स्टार्टिंग में तो बहुत आराम से थोड़ा तो थोड़ी देर बैठा, फिर ये नहीं कटवाना चाह रहा था, कभी मुझसे नेल कटर ले रहा था, कभी कुछ। तो मैंने इसका सोचा कि आज इसका नेल्स मैं काट दूँ और मैंने बेड पे ही, क्योंकि इसको नीचे लेके जाऊँगी तो इधर उधर वो उसका दिमाग डाइवर्ट होता है, खिलौने वगैरह देखता है, तो इसलिए मैंने बेड पे ये कपड़ा बिछा के इसका नेल्स काटना, काटने लगी हूँ। और ये अपनी और ये मुझसे नेल कटर लेने के चक्कर में लगा हुआ है और एक नेल्स काट रही हूँ और बीच में रोने भी लगा था ये, तो फिर मैंने चुप करवा के फिर से काटा। मैंने कहा छोड़ूंगी नहीं, मैं ज़रूर काटूंगी तेरे नेल्स। देखिए ये रो रहा है और भाग रहा है यहाँ से, पता नहीं क्या दिक्कत होती है, इसे नेल्स नहीं कटवाता है। तो मैंने अभी कुछ भी काम नहीं किया, सबसे पहले मैंने यही किया है कि इसके नेल्स काट दूँ। तो मैंने फ़ोन भी दे रही थी, फिर भी नहीं ले रहा था वो, फिर वो दूध की बोतल लेके साइड हो गया।
उसके बाद मैंने इसके हाथ भी धुले थे क्योंकि नेल्स काटने के बाद बच्चों के हाथ ज़रूर धुलने चाहिए, क्योंकि गंदगी होती है ना नेल्स में बैठी जमी हुई तो फिर वो बाहर आती है फिर बच्चे कुछ खाते हैं तो हाथ ज़रूर धुलना चाहिए। तो मैंने उसका हाथ वगैरह धुल के इधर किचन में आ गई बर्तन धुलने के लिए और मेरा किचन तो मैं बता नहीं सकती, इतनी मुश्किल होती है ना मुझे किचन में बर्तन धुलने में बहुत ज़्यादा, क्योंकि स्पेस बहुत ज़्यादा कम है मेरे किचन का, बहुत कम है और सिंक का जो नीचे का पाइप जा रहा है, नाली ब्लॉक है मतलब बहुत प्रॉब्लम होती है। हम सोच रहे हैं कि ये रेंट का ही तो घर है तो खाली कर दे, लेकिन शिफ्ट कर जाए कहीं और, लेकिन वही है ना कि सामान इतना है और एक छोटे बच्चे के साथ थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। हम बहुत दिन से सोच रहे हैं कि इतने पैसे दे रहे हैं तो हम ऐसे क्यों रह रहे हैं, इतनी मुश्किल से सब कुछ करने में बहुत मुश्किल होती है। और किचन में जैसे मैं ये स्लैब पे एक हमारा गैस स्टोव जो है, गैस चूल्हा है, वो काफ़ी बड़ा है, किस दिन मैं दिखाऊँगी आपको। उसको रखने के बाद और एक बर्तन की टोकरी रखने के बाद कुछ भी जगह नहीं बच, बन, बचता है। और हम जो वॉल वाला बर्तन स्टैंड है वो भी नहीं लगा सकते, कहीं जगह ही नहीं है कि हम वहाँ पे लगा दें। उधर हमने फ़िल्टर लगाया हुआ है, उसके बगल में चिमनी है, फिर ड्रॉर वगैरह वार्डरोब लगा लगा हुआ है, तो कहीं भी जगह नहीं है कि हम कहीं भी कुछ भी लगवा सके, तो बहुत दिक्कत होती है बर्तन धुलने में। बर्तन मांज के रखने की जगह नहीं होती कि कहाँ पे रखे, फिर भी करना तो है ही। मैं बर्तन धोने से बहुत कतराती हूँ इस घर में, सही बता रही हूँ, क्योंकि मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। यार थोड़ा स्पेस रहता है ना तो काम करने में भी अच्छा लगता है, किचन में खाना बनाने में, चाहे कुछ भी काम करने में अच्छा लगता है। दो लोग खड़े होके खाना इसमें नहीं बना सकते हैं, एक लोगों को खड़े होने की ही जगह बहुत छोटी होती है और बार बार नाली ब्लॉक हो जाता है तो नीचे से उसे पंप करना पड़ता है तब पानी जाता है। इसलिए हो सकता है तो मैं पूरे दिन का बर्तन एक बार ही धुलती हूँ। मैं, मुझे ऐसा लगता है कि बस एक बार ही आना पड़े यहाँ पे। और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स है इस रूम में। गीज़र वगैरह है तो पूरी सर्दी हमने ऐसे ही निकाल दी, उन्होंने गीज़र ठीक नहीं करवाया। मैं किसी दिन दिखाऊंगी किस तरीके से आधा खोल के पूरा गीज़र और ऐसे ही छोड़ा हुआ है। हमने कितनी बार बोला कि अंकल इसे ठीक करवा दो, वो बोल रहे हैं कि ठीक है ठीक है करवाते करवाते, लेकिन उन्होंने नहीं करवाया। पानी की प्रॉब्लम है, पानी इतना ज़्यादा खारा है, खारा भी नहीं बोल सकते, नमकीन है, कुल्ला नहीं किया जाता, इतना गंदा पानी है। बाल वगैरह इतने ख़राब हो जाते हैं बहुत ज़्यादा। और फेस पे भी अगर दाने वाने हो ना उस पानी से, मुंह धोने से भी ना पता इचिंग होती है बहुत ज़्यादा। और फ़िल्टर का पानी हम कितना कर, कितना अफोर्ड, उतना अफोर्ड नहीं कर पाएंगे कि हाँ हम बिसलेरी की बोतल ला के ही नहाएं, क्योंकि पीने के लिए हम ऑलरेडी बीस लीटर वाला बोतल मंगवाते हैं, क्योंकि यहाँ का फ़िल्टर भी ख़राब हो चुका है। तो बर्तन धुलने के बाद मैं आ गई हूँ खाना खाने। मैं नहाई नहीं थी, मैं खाना खाने के बाद नहाई थी, क्योंकि काम करने के बाद मुझे भूख लगी थी। और यहाँ पे आरुष को भी खिला रही हूँ मैं। उसे मैंने पहले ही जब मैं पूड़ी बना रही थी तो मैंने खिला दिया था उसे।
तो लेकिन मेरे साथ भी थोड़ा थोड़ा देती रहती हूँ ना तो मुझे भी अच्छा लगता है और उसे भी अच्छा लगता है तो थोड़ा थोड़ा करके वो खा लेता है। तो मुझे टेंशन नहीं होती है ये कि हाँ उसको भूखा है, लेकिन हाँ जब उसका मन रहता है तभी खाता है। और यहाँ पे मैं, मेरे हस्बैंड का फ़ोन आ गया था ऑफिस से तो मैं वहीं पे वो बात कर रही हूँ। वो बीच में एक दो बार फ़ोन कर लेते हैं आरुष को पूछने के लिए, क्योंकि वो तंग करता है बहुत ज़्यादा और शैतानी करता है। तो एक दो बार उसका हाल चाल पूछने के लिए फ़ोन कर लेते हैं। तो वही मैं बात कर रही हूँ और साथ में लंच भी कर रही हूँ। मैंने ब्रेकफास्ट नहीं किया था। मैं आप लोगों को मैंने पहले भी बताया था, मैं बहुत कम करती हूँ ब्रेकफास्ट। सुबह में सिर्फ दो बार चाय लेती हूँ, उसके बाद सीधा लंच करती हूँ और ज़्यादा टाइम नहीं हो रहा है, बारह साढ़े बारह हो रहे हैं। तो मुझे लगता है नौ दस बजे अगर मैं लंच ब्रेकफास्ट करूँगी नौ साढ़े नौ बजे, उसके बाद मैं खा लंच नहीं कर पाऊँगी, इसीलिए मैं एक साथ लंच ही करती हूँ। तो यहाँ पे मैं कर रही हूँ लंच और मैंने लगा रखा है बिग बॉस, क्योंकि रात को मैं नहीं देख पाई थी, मैं सो गई थी, मुझे बहुत तेज़ नींद आ रही थी। तो मैंने बूट से कनेक्ट कर रखा है टीवी में और आरुष भी देख रहा है ज़बरदस्ती, क्योंकि वो देखता वो उसे चाहिए कार्टून <clears throat> लगाने के लिए। बट मैंने सोचा कि थोड़ी देर मैं बैठी हूँ यहाँ पे खाना खाने के टाइम ही मैं टीवी देखती हूँ, वरना हमारी टीवी बहुत नहीं चलती है, ना के बराबर चलती है, क्योंकि हम लोग को फ़ोन से ही टाइम नहीं मिलता तो कितना टीवी को बहुत कम देखते हैं, बहुत कम। और यहाँ पे हमारा पुराना फ्रिज रखा है, इसे ना बेचना है, कोई वैसे तो कोई ले नहीं जाएगा क्योंकि कबा कबाड़ी वाला ही ले जाएगा इसे, तो मुझे पता नहीं चल रहा है कबाड़ी वाले का, तो उसे हम बेच देंगे। और सोफ़ा को भी हमने शिफ्ट कर दिया, पहले उस साइड लगा हुआ था ये बड़ा वाला थ्री सीटर फ्रिज के साइड में, <clears throat> लेकिन अब हमने इसे साइड कर दिया। लेकिन यहाँ से देखने में टीवी थोड़ी सी दिक्कत होती है, थोड़ा बहुत तिरछा पड़ जाता है, सामने से देखने में ज़्यादा बेटर लगता है। लेकिन बताया मैंने पहले भी कि जगह बहुत कम है यहाँ पे, हम कुछ भी शिफ्ट नहीं करते। अगर हमारे पास इतना सामान है ना कि उसे एडजस्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन फिर भी कैसे कैसे करके रहना है तो करना ही पड़ेगा। देखते हैं, नहीं तो हम चेंज कर देंगे अगर <clears throat> कुछ अच्छा मिला तो। तो सुबह से मैं लंच के बाद मैं सीधे डिनर पे मिली आप लोगों से।
तो हेलो फ्रेंड्स, अभी मैंने सोचा क्या था और हो क्या गया। मैं एक्चुअली मैंने बोला था कि मैं आज morning routine दिखाऊंगी आपको अपना, लेकिन कुछ कुछ वीडियो ही मैं शूट कर पाई, पूरे वीडियो शूट नहीं कर पाई क्योंकि आरुष बहुत तंग करता है, कुछ भी नहीं करने देता। मैं घर का काम कर लूँ, सिर्फ वीडियो बनाए बनाए हुए, वही बहुत बड़ी बात है। तो अभी हो गया है और मैंने वीडियो का एंड भी नहीं किया था और आप लोगों से मैंने बातें भी नहीं की हैं सुबह से। तो अभी रात के साढ़े नौ बज रहे हैं और हो गया है डिनर का टाइम। और आज मैंने सोचा था कि मैं आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर करूँगी मैंने जो बनाया है। और ये आरुष ने धागा पूरा फैला दिया है, वो पता नहीं कहाँ से आ रहा है कहाँ जा रहा है, मुझे पता ही नहीं चल रहा है। तो
अभी मैं खाने के लिए बैठी हूँ और मैं ज़मीन पे ही बैठ के खाती हूँ, मैं सोफ़ा वगैरह पे नहीं बैठ के खाती हूँ। तो मैं ज़मीन पे बैठी हूँ, मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने आज क्या बनाया और मैं डिनर में, डिनर क्या कर रही हूँ। तो ये है राइस और मैंने आलू सोयाबीन की सब्ज़ी बनाई है और सलाद। और मैंने अभी खाया नहीं है तो मुझे नहीं पता कैसा बना, बट मेरे हस्बैंड ने खा लिया है तो उन्होंने बोला कि अच्छी बनी है। तो देखिए, तो सॉरी मैं रेसिपी शेयर नहीं कर पाई क्योंकि मैं बहुत जल्दी जल्दी में बना रही थी, क्योंकि आरुष भी रोए जा रहा था, तो मैंने जल्दी में बस वीडियो नहीं शूट कर पाई और मैंने डिनर अपना रेडी कर लिया। और मेरा मन हो रहा था खाने का, तो मैंने अपने हस्बैंड से पूछा कि खाएंगे, तो उन्होंने बोला कि बना लो, इसलिए बनाया, वरना मैं नहीं बनाती क्योंकि रात को राइस नहीं खाते मेरे हस्बैंड, तो अकेले के लिए मैं बनाना नहीं बनाती हूँ। तो मैं अपना डिनर फिनिश करती हूँ और किचन का मैंने लगभग सारा बर्तन धुल लिया, कुछ भी नहीं है खाने के बाद जो बचा है बस इसे ही धुलना है, क्योंकि इधर इतने उधर चावल वगैरह मैंने गैस पे रख के इधर के सारा बर्तन निपटा लिया था, क्योंकि मॉर्निंग में बहुत ज़्यादा हड़बड़ हो जाता है। तो I hope आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ फ्रेंड्स लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। और जो मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और जिस तरीके से आप लोग मुझे प्यार कर रहे हैं उसी तरीके से अपना सपोर्ट और प्यार बनाए रखिएगा। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thank you so much.